राम राम। आज हम श्रीमद् भगवत गीता के अध्याय आठ, Akshara Brahma Yogo का श्लोक आठ देखते हैं। पहला चरण, अ अ के साथ आधा भ, अब या स स में अ मिक्स करेंगे अभ्यास, योग, ग में अ मिक्स करेंगे योग, यू के साथ आधा क, युक, ते, युक्ते, और न पूरा न में अ मिक्स करेंगे युक्ते न। पहला चरण रिपीट, अभ्यास योग युक्ते न। दूसरा चरण, चे, त में अ मिक्स करेंगे चेतसा, ना के साथ आधा न नान, य में अ मिक्स करेंगे नान्य, नान्य, गामिना, गामिना। दूसरा चरण रिपीट, चेतसा नान्य गामिना। पहला और दूसरा चरण साथ में, अभ्यास योग युक्तेन चेतसा नान्यगामिना। तीसरा चरण, पर, प में अ मिक्स करेंगे, र में अ मिक्स करेंगे पर, म में अ मिक्स करेंगे परम। शब्द पूरा होने के बाद लास्ट वाले अक्षर पर अनुस्वार है, उसको पढ़ेंगे आधा म, परमम। पुरुष, पुरुष, शब्द पूरा होने के बाद लास्ट वाले अक्षर पर अनुस्वार आधा म, पुरुषम। दी आधा व दिव्य, शब्द पूरा होने के बाद लास्ट वाले अक्षर पर अनुस्वार आधा म, दिव्यम। परमम पुरुषम दिव्यम। चौथा चरण, याति पा, था के ऊपर आधा र, इसको राइट साइड में देखेंगे, ऊपर जो मात्रा है वो है आधा र और था, पार्थानु, पार्थानु, ची के साथ आधा न चिन, त पूरा त में अ मिक्स करेंगे चिंत, य पूरा आधा न चिंतयन। चौथा चरण रिपीट करेंगे, याति पार्थानुचिंतयन। तीसरा और चौथा चरण साथ में, परमं पुरुषं दिव्यं याति पार्थानुचिंतयन। पूरे श्लोक का उच्चारण एक साथ, अभ्यास योग युक्तेन चेतसा नान्यगामिना परमं पुरुषं दिव्यं याति पार्थानुचिंतयन। एक बार वापस, अभ्यास योग युक्तेन चेतसा नान्यगामिना परमं पुरुषं दिव्यं याति पार्था पार्थानुचिंतयन। श्लोक का अर्थ देखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट श्लोक है। इससे पहले वाले श्लोक में हमने देखा कि अंत समय में अगर परमात्मा का स्मरण किया जाए तो वह परमात्मा के स्वरूप को प्राप्त करता है, या जिस भी भाव को, जिस भी स्वरूप को एक मनुष्य अंत समय में याद करता है वह उसी योनि को प्राप्त होता है। इसके बाद हमने आठवें अध्याय के सातवें श्लोक में देखा कि हर समय हर कार्य करते हुए परमात्मा का स्मरण करना चाहिए और उस हर कर्तव्य को, हर कार्य को भगवान के अर्पण कर देना चाहिए। वहां भगवान ने अर्जुन को युद्ध करने के लिए कहा, पर भगवान अर्जुन को ये शिक्षा देते हुए हम सभी को ये शिक्षा देते हैं कि हम सभी को जो कर्तव्य, जो काम हमारे सामने आ गया है उसे करना है, लेकिन उसको करते हुए परमात्मा का स्मरण करना नहीं भूलना है और हर कार्य को भगवान के अर्पित कर देना है। इसी श्लोक के कड़ी में आज के श्लोक में क्या बोल रहे हैं भगवान? अभ्यास, अभ्यास और योग, ये दो शब्द आज प्रयुक्त हुए हैं। तो अभ्यास का अर्थ हुआ किसी चीज की प्रैक्टिस करना, मतलब अपने मन को संसार से हटाकर परमात्मा में लगाना, उसको कहते हैं अभ्यास। और योग का अर्थ होता है समता, यानी हम परमात्मा में लगा तो रहे पर किसी भी बात की कोई इच्छा ना हो, सम हो हर चीज में, वो समता की स्थिति होती है योग। युक्तेन यानी उसके साथ, किसके साथ? अभ्यास और योग के साथ। चेतसा चित्त से, नान्यगामिना, इस शब्द में क्या क्या जुड़े हुए? न धन अन्यगामिना, न यानी नहीं, अन्यगामिना यानी किसी और चित्त नहीं लगाने वाला, मतलब और अन्य से चित्त हट नहीं जाने वाला उसका। परमम परम, पुरुषम पुरुष, दिव्यम दिव्य, याति प्राप्त होता है। पार्थानु यानी पृथा नंदन, पृथा के लिए पृथा कुंती का ही दूसरा नाम है और कुंती के पुत्र होने के कारण अर्जुन को पार्थ भी कहा जाता है। भगवान ने यहाँ पर अर्जुन को पार्थ शब्द से प्रयुक्त किया है। पार्थ धन अनुचिंतयन, यहाँ पर अ की मात्रा और अ की मात्रा आ की मात्रा बन गई, ठीक है। पार्थ धन अनुचिंतयन, ये दो शब्दों से पार्थानुचिंतयन बना है। तो पार्थ यानी अर्जुन और अनुचिंतयन यानी चिंता करता हुआ। चिंता करता हुआ मतलब कि आप चिंतन करता हुआ, अनुचिंतन यानी चिंतन करता हुआ। अभी पूरा अर्थ क्या हुआ? हे पृथानंदन, अभ्यास योग से युक्त, मतलब कि बार बार संसार से अपने मन को हटाकर परमात्मा में समता रूप से लगाने वाला और अन्य कहीं पर भी अन्य का कोई भी चिंतन नहीं करने वाला, चित्त से केवल परम दिव्य पुरुष का चिंतन करता हुआ उसी को प्राप्त हो जाता है। अर्थ से आपको ये चीज समझ में आ गई कि बार बार परमात्मा से, जैसे कि हम जब अंत समय अपना है या अपन जो भी कोई कार्य कर रहे हैं तो बार बार अपना मन संसार की चीजों पर जाता है। तो भगवान ने यहाँ पर अर्जुन को कहा है कि उन सब चीजों से अपना ध्यान हटाकर परमात्मा में लगाएं और फिर समता की स्थिति पैदा करें, वो अभ्यास योग, उसके साथ और किसी भी जगह पर अपना किसी भी और का चिंतन ना करना, केवल चित्त से उस परम पुरुष यानी परमात्मा का चिंतन करने वाला उसी को प्राप्त हो जाता है, यानी परमात्मा को प्राप्त हो जाता है। इसीलिए तो कहा जाता है कि चिंतन केवल उसी का करना चाहिए जिसको आपको प्राप्त करना है। तो हमारा मनुष्य शरीर केवल परमात्मा की प्राप्ति के लिए मिला है, इसलिए हमें हर समय केवल परमात्मा का स्मरण करना है जिससे कि हम परमात्मा के स्वरूप को प्राप्त हो सकें। इसके लिए बार बार संसार से अपना मन हटाकर केवल परमात्मा में लगाना है और समता की स्थिति पैदा करनी है और सभी चिंतन को छोड़ देना है। अविनाशी सहज सुख राशि, हे नाथ हे मेरे नाथ, मैं आपको भूलूं नहीं। नारायण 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 नारायण।